नमस्कार, आप देख रहे हैं deswanews और मैं हूं आपके साथ कुमार कौशिक। आज हम बात करेंगे टू फिंगर टेस्ट के विषय में। मैं आप लोगों से बताना चाहूंगा टू फिंगर टेस्ट है क्या। जी हां, ये वो जांच है जो बलात्कार की पीड़िताओं के लिए किया जाता है। बलात्कार की पीड़िताओं को टू फिंगर टेस्ट के दौर से गुजरना पड़ता है, दर्द से गुजरना पड़ता है, तब जाकर के साबित होता है कि वो पीड़िता जो है वास्तव में बलात्कार पीड़ित है या नहीं। दरअसल टू फिंगर टेस्ट के दौरान डॉक्टर अपनी दो उंगली को उस पीड़िता के विजाइना में, गुप्तांग में डाल करके उसके लचीलापन को चेक करता है और यह जानने का कोशिश करता है कि वो महिला जो है, वो पीड़िता जो है, वो सेक्सुअल एक्टिव है कि नहीं। अगर टू फिंगर टेस्ट पॉजिटिव आ जाता है तो इसको दलील बना करके बलात्कारी को, आरोपी को बरी कर दिया जाता है, बरी करने का कोशिश किया जाता है और इसका हमेशा से विरोध होता आया हुआ है। यह बहुत ही पुरानी पद्धति है, लेकिन आज के वैज्ञानिक युग में आज तकनीक विकास इतना ज्यादा हो गया है, उसके बावजूद ये टेस्ट, ये बेजा टेस्ट कराया जाता है जो कि बिल्कुल बकवास माना जाता है। 2013 में इस पर बैन लगा दिया गया था। सुप्रीम कोर्ट के एक खंडपीठ ने इसकी भर्त्सना की थी, इस पर टिप्पणी की थी कि क्या सेक्सुअल एक्टिव महिला का बलात्कार नहीं हो सकता है। जो महिला सेक्सुअल एक्टिव है, जो शादीशुदा है, जो रजामंदी से सेक्स आज तक कराई हुई है, क्या उस महिला के साथ जबरन सेक्स नहीं हो सकता है? क्या उसका बलात्कार नहीं हो सकता है? बलात्कार के मामले को साबित करने के लिए यह टेस्ट बेहद फालतू टेस्ट है। सुप्रीम कोर्ट का यह आदेश है। बावजूद आज भी पुलिस प्रशासन के द्वारा बलात्कार पीड़ित महिलाओं का टू फिंगर टेस्ट कराया जाता है। और मैं अभी वर्तमान संदर्भ की बात कर रहा हूं, अभी यह मामला क्यों तूल पकड़ा हुआ है? चूंकि टू फिंगर टेस्ट का हमेशा ही विरोध होता रहा है। कई सामाजिक संगठनों ने, महिला संगठनों ने टू फिंगर टेस्ट को गलत बताया है, इसको महिला की निजता पर प्रहार बताया है। एक बलात्कार पीड़िता हरासमेंट के बाद जांच कराने के लिए मजबूर होती है, टू फिंगर टेस्ट कराने के लिए मजबूर होती है। दोबारा से टू फिंगर टेस्ट एक हरासमेंट जैसा ही टेस्ट है, एक जांच है। इसको सुप्रीम कोर्ट ने माना है। झारखंड के एक मामले में हाई कोर्ट ने टू फिंगर टेस्ट को ही आधार बना करके आरोपी को बरी कर दिया था। टू फिंगर टेस्ट पॉजिटिव आया था और पॉजिटिव होने के बाद आरोपी को इसलिए बरी कर दिया गया था कि वो महिला सेक्सुअल एक्टिव है, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने नकार दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने इस पर दलील दी थी, उस पर टिप्पणी की थी, इसकी भर्त्सना की थी। और एक मामले में 31 अक्टूबर को जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ और हिमा कोहली ने यह टिप्पणी किया है, यह फैसला दिया है कि जल्द से जल्द टू फिंगर टेस्ट को बंद किया जाए। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय को सूचित करने का निर्देश दिया है कि इस पर कड़े कदम उठाए जाएं और इस फालतू टेस्ट को जल्द से जल्द बंद कराया जाए। तो अब तक के लिए बस यहीं तक, फिर मिलते हैं नए मुद्दे नए सरोकारों के साथ। तब तक deswanews देखते रहिए और deswanews को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और बेल आइकन दबाना नहीं भूलें। साथ ही कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव जरूर दें। सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।